हेलो फ्रेंड्स होप आप सब अच्छे हो आज मैं आपके साथ आलू अंडे का कड़ी रेसिपी शैर करती हूं चलिए स्टार्ट करते हैं यह उबले हुए आलू यह उबले हुए अंडे यह प्याज यह टमाटर यह मसाले लाल मिरिज पाउडर यह हल्दी पाउडर यह गरम मसाला यह अद्रक यह लशन यह जीरा यह गोल मरीच इसे मैं मिक्सी में पीछ लूँगी यह मेरा मसाला रेडि हो चुका हैं यह मेरा तेल गरम हो गया है यह सर्चो का तेल हैं इसमें मैं अंडे यह यह इसनद्रक यह इसने कहले मरूद्रक कि अद्ट फ्राइ कर लूंगी प्राइद ही देड़ी देड़ी इस देड़ी इस तरह से पिछे ज्यादा नाल नहीं करना है बस हलका ब्राउन करना है यह हो चुका है मेरा आप देख सक रहे हो इसे मैं निकाल लूंगी इसे तरह से सारे प्राइगा इसे तरह से सारे प्राइगा यह सारा अंडा फ्राइग हो चुका है अब मैं इसमें तेल मेला गड़म है प्राइगा प्राइग डाल दूंगे इसमें इस तरह से प्राइगा ब्राउन करना है आज को हाई कर लेंगे आज को यह मेरा प्राइग ब्राउन हो चुका है यह मेंने पेस्ट बनाया था अधरक लासून गुलमरीद जीरे का वो इसमें मैं डाल दूंगी इस तरह से यह सारी मसाले है, दरिया पाउडर, यह सल्दी पाउडर से दिजिन जी, यह लाल मिलिक पाउडर, बढ़र मासाले, यह मेरा मसाला भून चुका है, इसमें मैं एक छमच नमक दूँगी, आप टेस्के अनुसार दे सकते हो, चला लोंगी इस तर से, इसमें टमाटर कटा हुआ, डाल दोंगी, तो आर भून देना, यह मेरा मसाला भून चुका है, देख सक रहे हो, तिल, आच रा मसाला में, इसमें, उबले हुए जो आलू थे, इसे डाल देना है, इसे इस तरह से डालना है, इस तरह से फोर के, तोड़ के, इस तरह से, इस तरह से आपका, जो करी है अच्छा बनेगा इस तरह से हमने सारे आलो को मसाले में डाल दिये हैं तरह के चला लेंगे तरह से चला लेना है मसाले में इसमें पानी डाग दूंगी अच्छा पानी डाग दूंगी मैंने एक प्याली पानी डाली उसमें चला लेना है इस तरह से यह देखिए इसे मैंने मिला लिया है यह जो अंडा है यह इसे मैं इस तरह से चाकू लेकर इस तरह से दो तरब से इस तरह से काड़ देना है फलका सा ज्यादा नहीं और इसे करी में छोड़ देंगे तो उसी तरह से सब को करना है इस तरह से अ यह सारे अंडे को मैंने करी में डाल दिये हैं ग्रेवी में अ अंडे में कट लगाने से जो ग्रेवी का फ्लेवर है वह अंडे में चले जाएंगे इस तरह से काट के डालोगे तो आपका ग्रेवी का फ्लेवर उसमें चला जाएगा यह मैं ढख दूंगी और यह मेरा गैस हाई फ्लेम पड़ेगा अब देख सक रहे हो यह तेल उपर आ चुका है यह थोड़ी पतली है ग्रेवी अब यह थोड़ा आड़ होगा चलिए इससे होने देते हैं यह नमारा रेडी हो चुका है गैस को कर दूंगी बन चलिए इससे बावल में निकाल लेती हो इस तरह से निकाल दूंगी प्रेंड यह मेरा आलो अंडे का कड़ी रेडी है इसे आप चावल या रोटी के साथ खा सकते हैं मिलते हैं एक नए ब्लोग के साथ और यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक सेट और सस्क्राइब कमेंट करिएगा टाटा बाई बाई मिलते हैं